मसीह के कुद्दूस और बरहक नाम में आप सबको सलाम कबूल हो। प्रोग्राम हतमी सच्चाई में आप सबको खुश आमदीद कहते हैं। आज हम बात करेंगे किताबुल इस्तफ़सार से लिए गए जिस टॉपिक पर। ये किताबुल इस्तफ़सार जिसे मुरतब किया है ज़फ़र इकबाल साहब ने। आज जिस टॉपिक का इंतखाब हमने किया है इस किताब में से बड़ा ही खूबसूरत टॉपिक कलमा और तजस्सुम। इस पर बात करने के लिए खुश आमदीद कहना चाहूँगी प्रोफेसर जनाब शफ़ीक कमर साहब को।
Thank you
सर ज़फ़र इकबाल साहब कलमा और तजस्सुम के हवाले से कहते हैं, मैं सोच रहा हूँ कि इंजील यूहन्ना की मंजूम तमहीद पर ईमान रखने से जो मसाइल खड़े होते हैं, मसीही थियोलॉजी में इनके मसाइल के हल के लिए कोई खातिर ख्वाह तौजीह क्यों नहीं दी गई और इन्हें क्यों हमेशा नज़रअंदाज किया जाता रहा है?
शुक्रिया। देखें, पहली बात तो मैं ये बताऊंगा कि बाइबल के किसी हिस्से को, किसी नुक्ते को भी, किसी शोशे को भी नज़रअंदाज नहीं किया गया।
हम्म हम्म
ये इनकी गलत फहमी।
हम्म
और इंजील यूहन्ना को तो बिल्कुल ही नज़रअंदाज नहीं किया, बल्कि मसीही मुफस्सिरीन ने सबसे ज़्यादा तो तवज्जो यूहन्ना की इंजील पर दी।
हम्म
ये जो सिनॉप्टिक गास्पल का नज़रिया पेश किया था, उसमें यही बात तो वो कह रहे थे कि पहली तीन गास्पल्स आपस में मुत्तफ़िक हैं, वो मसीह को खुदा नहीं पेश करती, लेकिन यूहन्ना की इंजील अलग से है, ये मसीह को खुदा पेश करती है। तो वो यूहन्ना की इंजील पे ही तो इस पर ज़्यादा तवज्जो दी गई गई।
हम्म
हालांकि बाद में स्कॉलर्स ने इस नज़रिए को रद्द कर दिया कि ये नज़रिया ठीक नहीं है, अगर सिनॉप्टिक है तो चारों सिनॉप्टिक हैं।
हम्म हम्म
और ये बात दुरुस्त है कि जैसे ये इंजील यूहन्ना मसीह को खुदा साबित करती है, बाकी तीन अनाजील भी मसीह को खुदा ही साबित करती है।
हम्म
तो उस टॉपिक पे अगर कोई बात करना चाहे तो हम कर सकते हैं उस पर भी। ली स्ट्रॉबल ने किताब लिखी है केस फॉर क्राइस्ट, उसमें इस बात को तफसील से डिस्कस किया गया।
हम्म
ये इंजील यूहन्ना की मंजूम तमहीद, ये हमारे ईमान का हिस्सा, बल्कि पूरी इंजील यूहन्ना ही हमारे ईमान का हिस्सा, बल्कि और ज़्यादा क्लियर कर दूं कि पूरी बाइबल ही हमारे ईमान का हिस्सा, इसीलिए तो वो बाइबल है, इसीलिए तो उसको कैनन लिखा गया।
हम्म हाँ बेशक। हम्म
तो ये कहना कि जी ये थियोलॉजी के बड़े मसले हैं, इसमें हमारे लिए कोई मसला नहीं। ये कहते हैं कि इसकी कोई तौजीह भी बयान नहीं, दर्जनों के हिसाब से, सैकड़ों के हिसाब से इंजील यूहन्ना पे और इसके प्रोलॉग पे किताबें लिखी गई। आप कैसे कह सकते हैं कि भाई इसको नज़रअंदाज किया गया? लोग हमें तो सेमिनरीज़ में पढ़ाया जाता है, ये कैसे आप कहते हैं? तो इंजील यूहन्ना की ये जो बात है थियोलॉजी जो उनको मसला नज़र आ रही है, ये मसला नहीं है। ये क्या इनका मकसद ये है कि उसको खुदा साबित करते और उसकी प्री एग्जिस्टेंस साबित होती है तो बिल्कुल होती है, तो वो पूरी बाइबल से होती है। देखिए बाइबल की चंद बातें आपको बताते हैं। लिखा है कि मसीह का इल्म तो बनाया आलम से पेशतर से था, लेकिन ज़हूर अखीर ज़माना में हमारी खातर। बाइबल ये भी कहती है कि वो अज़ल से ज़िबा किया हुआ बर्रा है। बाइबल ये भी कहती है, ओल्ड टेस्टामेंट में लिखा है कि वो जो भट्टी में डाले गए थे तीन शख्स, चौथा भी नज़र आ रहा था और चौथे की शक्ल इलादा देखे।
पहला ज़्यादा किसे थी?
अच्छा, फिर इस्तिस्ना अठारहवें बाब में, बल्कि आगे यसाया में भी आ, ये नज़रिया पेश किया गया कि खुदा इंसानी शक्ल में आएगा। ये कैसे कहते हैं कि भाई ये अचानक से हुआ और समझ नहीं आ रही, तो इस पर इसकी कोई तौजीह नहीं है, सब कुछ है और इसको नज़रअंदाज कर दिया गया। नहीं, ऐसी बात नहीं। तो वो जो ली स्ट्रॉबल की किताब है अगर आप पढ़ें तो और ज़्यादा बातें क्लियर हो जाती। तो ये हमारे ईमान का हिस्सा है और हमने इसको पढ़ा भी है, हम इसको जानते भी हैं और स्कॉलर्स ने बहुत कुछ इस पे लिखा है। सेमिनरी स्टूडेंट्स को सबसे पहले यही चीज़ें बताते हैं, तो हमें तो पता है, हमारे लिए कोई मसला नहीं, उनके लिए मसला है।
ठीक, आगे वो कहते हैं इब्तिदा में कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम खुदा था, यही इब्तिदा में खुदा के साथ था। <clears throat> इस आयत करीमा में वाज़ेह तौर पर बताया गया है कि इब्तिदा में कलाम था। अगर ऐसा ही है तो फिर कलाम मुतकल्लिम से पहले ही मौजूद था, क्योंकि इंजील के मुताबिक कलाम कलाम खुदा भी कलाम खुदा भी तो है। कलाम तो मुतकल्लिम की मौजूदगी में ही मुमकिन हो सकता है, इसकी अदम मौजूदगी में नहीं। लेकिन यहाँ तो मुतकल्लिम का इल्म ही नहीं कि वो कौन था। अलबत्ता सबसे पहले कलाम मौजूद होने की इत्तला दी गई है।
एक लतीफ़ा था, एक ट्रेन में दो सिख सरदार साहब बैठे हुए थे।
हम्म।
एक सरदार साहब बड़े सेहतमंद थे, हट्टे कट्टे थे, उनको गर्मी लगी तो उन्होंने खिड़की का शीशा था वो खोल दिया।
हम्म।
थोड़ी देर के बाद जो दूसरे सरदार साहब थे उनको आ, क्या कहते, उनको सर्दी लगी, उनकी तबीयत नहीं ठीक थी, उन्होंने शीशा बंद कर।
सर्दी लगी। हम्म।
हर पाँच छः मिनट के बाद एक सरदार शीशा बंद करता था और हर पाँच मिनट के बाद दूसरा सरदार शीशा खोल देता।
हम्म। खोल देता था। हम्म।
उनकी लड़ाई होगी, गुत्थम गुत्था।
हम्म। हम्म।
तो जब लड़ाई होगी तो किसी साथी ने साथ देखते हुए उसने जंजीर खींच दी, ट्रेन रुक गई, पुलिस आ गई। उन्होंने पूछा किसने जंजीर खींची थी? उन्होंने कहा जी मैंने खींची थी, इनकी लड़ाई हो रही है तो इससे पेशतर के कोई ज़्यादा नुकसान हो जाए, मैंने जंजीर क्या दी है।
हम्म।
पुलिस वाले ने पूछा क्या मतलब? उसने कहा जी मुझे गर्मी लग रही है, मैंने शीशा खोला। वो कह रहा जी मुझे बुखार है, मुझे ठंड लग रही, मैंने शीशा बंद कर दिया। इस बात पे लड़ाई हुई। पुलिस वाले ने आगे झुक के देखा, खिड़की को चारों तरफ से चेक किया, हाथ लगाया, तो उसने कहा इस खिड़की में तो शीशा ही नहीं। तो आपने देखा लड़ाई किस बात पे थी कि जो चीज़ असल में थी नहीं।
हम्म।
सम टाइम ये जो तनाज़ा खड़ा होता है क्रिश्चियंस की तरफ से भी होता है और मुसलमानों की तरफ से भी होता है।
हम्म।
हमने जो तराजम किए हैं ना, उन तराजम में हर जगह पर जो तर्जमा किया गया लोगास का वो कलमा कर दिया।
हम्म।
इसी से सारी गलत फहमियाँ जन्म लेती हैं। अब वो कलमा अरबी वाला ले लेते हैं और वो कलमा ले लेते हैं लफ्ज़, वो कलमा ले लेते हैं कि जो अदा होता है लेगो से।
हम्म।
लेकिन ये जो कलमा है ये वो कलमा नहीं है, ये कलमा शख्सियत है। इसके लिए ग्रीक ज़बान में जो लफ्ज़ है वो है लोगास।
हम्म।
मैं कई दफ़ा ये बात इनको बावर करा चुका हूँ, ज़फ़र साहब को भी और दूसरे मुस्लिम स्कॉलर्स को भी, कि रिसर्च तर्जमे पे नहीं होती, अनलेस कि आपका टॉपिक ही तर्जमा हो या आपका कंसर्न ही तर्जमा।
हम्म। हम्म, कि तर्जुमे में क्या खामियां हैं, क्या कमज़ोरियां हैं।
हाँ क्या तो फिर तो हम तर्जमे की बात करेंगे।
हम्म।
लेकिन जब हम रिसर्च कर रहे हैं किसी मैटर पर, तहकीक कर रहे हैं, तो we should go to the original.
हम्म।
तो आप ओरिजिनल तक तो गए नहीं।
हम्म।
हुआ क्या? अब ये जो लोगास है क्या चीज़ है? यूनानी तसव्वुर लोगास के बारे में ये था, वो इसको शख्सियत ही मानते थे, लेकिन वो शख्सियत डेमी गॉड थी कि खुदा और इंसान की एक दरमियानी शख्सियत है जिसको डेमी गॉड, घटिया खुदा या कम तर खुदा तसव्वुर करते थे असल से।
हम्म।
ये उनका तसव्वुर था। यूहन्ना ने चूँकि वोकेबलरी तो किसी की पेटेंट नहीं है कि आपने पेटेंट कराई है अब इसको यूनानी फ़लसफ़े वाले इस्तेमाल करेंगे, आप नहीं कर सकते।
हम्म। हम्म।
वो तो यूनिवर्सल लैंग्वेज थी, तो इस्तेमाल तो आप कोई कर, कोई भी कर सकता है।
हम्म।
तो उस लफ्ज़ को जब यूहन्ना ने इस्तेमाल किया तो उसने साथ इसकी डेफिनेशन दी। मैं इसकी और मिसाल देता हूँ कि कोक की बोतल है, उसके अंदर कोक होती, ठीक है, आप जब पिएंगे तो उसका जायका भी कोक का आएगा क्योंकि उसके अंदर कोक है। लेकिन आप एक और काम करें, आप उसको बोतल को खोले, कोक गिरा दें नीचे, अब आप उसमें भर दें दूध भर दें, ठीक है, अब बोतल का कलर भी फ़र्क हो गया क्योंकि उसके अंदर क्या है, अब दूध भरा हुआ आपने।
हम्म। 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 हम्म।
अब आप पिएंगे तो आपको जायका किसका आएगा?
हम्म।
दूध का।
बोतल पे अब भी कोक ही लिखा हो, लेकिन जायका किसका?
हम्म। हम्म। दूध का।
दूध का। यूहन्ना ने यही किया, उसने लफ्ज़ तो उसी वोकैबुलरी का इस्तेमाल किया, लेकिन उसकी, उसके अंदर उसने डेफिनेशन, क्रिश्चियन डेफिनेशन भर दिया कि इसको समझने की कोशिश करो। उसने कहा इब्तिदा में लोगास था, लोगास खुदा के साथ था और ये लोगास बराबर मुकम्मल खुदा था। डेफिनेशन फ़र्क होगी। अब आपको दूध का जायका आना चाहिए, अब आपको कोक का जायका नहीं आना चाहिए। और फिर आगे पढ़ते जाए इस प्रोलाग को, जैसे जैसे यूहन्ना की इंजील में, तो आपको लोगास, ये जो क्रिश्चियन कॉन्सेप्ट ऑफ लोगास है, कंप्लीट आप समझ आएंगे।
हम्म।
कहीं भी डेमी गॉड का कंसेप्ट आपके ज़हन में नहीं आएगा। वो जो यहोवा विटनेस वाले इसकी डेफिनेशन करने की कोशिश कर रहे हैं कि ये जी छोटी चीज़ है, मुझे कोई समझा रहा था उनमें से कि ये जो लोगास है इसका तर्जमा अंग्रेज़ी में जो कि ये छोटी जी है, ये बड़ा जी है, आप समझ रहे हैं ना।
हम्म। हम्म।
और मैंने कहा ये जो आपकी गेम है ना, ये अंग्रेज़ी की है, <laughs> उसकी नहीं है। ग्रीक ज़बान में सारे कैपिटल अल्फाज, तो मालूमात नहीं होती, इसलिए ऐसी बातें कर देते हैं।
हम्म।
तो अगेन मैं कहूँगा कि ये फैलेसी का शिकार लुगास, अभी फेसबुक पे भी इन दिनों बड़ी बहस चल रही थी कि क्या ये लुगास कलमा है, मुंह से निकला हुआ।
हम्म।
अब यही मौसूफ कहते जा रहे हैं कि अगर मुंह से निकला हुआ कलमा है तो कलमा तो किसी शख्सियत के मुंह से निकलता है, इसका मतलब पहले शख्सियत मौजूद थी तो कलमा तो बाद में आया।
हम्म।
शबीर अली बहुत बड़ा डिबेटर है, वो भी बात कर रहा है कि अगर मसीह के मुंह से निकला हुआ कलमा खुदा है, ठीक है, अगर खुदा के मुंह से निकला हुआ कलमा मसीह था तो जो मसीह ने बोला फिर वो भी खुदा हुआ।
हम्म।
सारी बातें वही है कि जब आप एक गलत फहमी का शिकार होते हैं, एक फैलेसी में आप गुम हो जाते हैं, तो फिर फैलेसीज का दरवाज़ा खोल देते हैं। तो इसलिए मैं ये कहता हूँ कि समटाइम क्रिश्चियंस ने भी कहीं ना कहीं कोई बेवकूफ़ी की है ट्रांसलेशन के अंदर, लेकिन ये लोगास एक शख्सियत है जो इब्तिदा में मौजूद थी। और दूसरा लफ्ज़ इसमें जिसको आप नज़रअंदाज करते हैं, आप सिर्फ लोगास और कलमे की बात करते हैं, वहाँ पर लिखा आरखे।
हम्म।
आरखे का मतलब अज़ल, इब्तिदा, बल्कि आरखे का दुरुस्त अगर मतलब आप समझना चाहें तो ये है कि जब टाइम एंड स्पेस अभी शुरू भी नहीं हुआ, टाइम और स्पेस से पहले अगर कोई चीज़ है तो वो खुदा। यही बात है। ये लोगास भी उस वक्त से है जब टाइम और स्पेस अभी शुरू नहीं हुए। टाइम का इतलाक हमेशा उस पर होता है जो बंदा टाइम एंड स्पेस के फ्रेम ऑफ रेफरेंस के अंदर।
तो मखलूक़ात चूँकि टाइम एंड स्पेस के फ्रेम ऑफ रेफरेंस में इन पर टाइम का असर होता है, ये अज़ली नहीं हो सकती, लेकिन ये लोगास अज़ली था, इससे आप अंदाज़ा करें। तो ये वो शबीर अली ने भी यही बात समझी, उसको भी यही मिसअंडरस्टैंडिंग हुई, ज़फ़र इकबाल साहब भी वही कर रहे हैं और बहुत सारे क्रिश्चियन भी ऐसी बात ही कर रहे थे। तो यूहन्ना ने फिर जो लोगास की तशरीह की है वो इसको प्रॉपर गॉड मानता है कि ये प्री एग्जिस्टेंट है, पहले से मौजूद है, और आगे चल के यूहन्ना की इंजील में ये लिखा है कि ये सेल्फ एग्जिस्टेंट भी है। तो ये सारी बातें जब तक आप नहीं समझते आप मिसअंडरस्टैंड कर जाते।
सही। आगे वो कहते हैं अगर कलमा उस वक्त मुतजस्सद हुआ जब मुतकल्लिम ने कलाम किया और जिस्म को बाद अज़ां मौत ने भी शिकंजे में कस, कस लिया, तो फिर कलमे की अब्दियत का ख़ात्मा हो गया।
दो फैलेसीज आप कह रहे हैं, हालांकि ये असूलन और कानूनन और इखलाकन तीनों तरह से गलत है जो बात कर रहे हैं।
हम्म।
आप वाज़े तौर पर एक सवाल ही करें, मिक्स ना करें, और दो एक्सट्रीम सवाल एक दूसरे के ऑपोजिट आपने मिक्स कर दिए।
हम्म। हम्म।
पहली बात वो वही कर रहे हैं जो उन्होंने पहले सवाल में कर दी थी, तीसरे में भी वही बात उसने डाल दी है कि ये उस वक्त मुतजस्सिस हुआ जब मुतकल्लम ने कलाम किया, मतलब वो बोला तो वो उसके अल्फाज बाहर आ गए और अल्फाज इसी तरह जम गए जिस तरह बुखारात जम के बर्फ़ बन जाते हैं।
हम्म। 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 हम्म।
ये वो ये कहानी आपको समझाने की कोशिश कर, ये तो पहले से ही है, मैंने बता दी है।
हम्म।
अगली बात ये कह रहे हैं कि उसने जिस्म इख्तियार कर लिया, तो अगर ये खुदा था तो इसको मौत ने अपने कब्ज़े में कैसे ले ली, ये तो नहीं होना चाहिए।
हम्म।
मौत वाली कहानी बिल्कुल अलग है। मौत वाली बात तो हम हज़ारों दफ़ा कह चुके हैं कि पिलातुस के सामने भी मसीह ने कहा कि अगर खुदा की तरफ से तो ये इख्तियार ना होता और अगर ये इलाही मंसूबे का हिस्सा ना होता तो तेरी क्या ज़रूरत।
हम्म।
आप तो सिर्फ इसलिए कर रहे हो कि भाई खुदाई हुक्म या खुदाई फैसला ये मंसूबा ये, अदरवाइज़ आप नहीं कर सकते थे और मुझे पकड़ना आपके बस की बात भी नहीं थी। और ये बात दुरुस्त है। वो बारह तुमन वाली बात भी, बारह तुमन फरिश्ते हासिल कर सकता था, नहीं किए उसने।
हम्म।
वो मैं शेर सुनाता होता हूँ कि यूं तो हम आगाह थे सयाद की तदबीर से, हम असीर दामे गुल अपनी खुशी से हो गए, तो मसीह अपनी खुशी से हो गए थे।
हम्म। हम्म।
तो अगेन मैं कहूँगा कि ये दो फैलसीज हैं, यक वक्त एक सवाल में आपने दो फैलसीज जमा कर ली। लुगास अज़ली है, खुदा अज़ली है, मसीह अज़ली है, और मौत उसने मंसूबे की वजह से दानिस्ता तौर पर कबूल की। वो एक और मुसलमान स्कॉलर है सना सॉरी, उन्होंने भी लिखा कि मसीह तो एक बंद गली में दाखिल हो गए थे और उन्होंने जो काम शुरू किया था उस काम का अंजाम ये था तख्त या तख्ता, यानी या उसमें तख्त मिल सकता था या तख्ता।
हम्म। हम्म।
और जब उन्होंने देखा कि उनको तख्ता मिल रहा, तख्त नहीं मिल रहा और वो एक बंद गली में थे, तो फिर वो पुकार उठे, मेरे खुदा मेरे खुदा तूने मुझे क्यों छोड़ दिया। ये सब लोग फैलसीज का शिकार हैं। मैंने बारहा ये बात कही है कि मसीह अपनी मर्ज़ी से तजस्सम लिया ही इसलिए था कि वो मरने के लिए आए थे और उनको पता था कि मैंने मर जाना, इसका उन्होंने बरमला इजहार किया, शागिर्दों को बताया कि भाई मैं इस काम के लिए आया हूँ, ये काम करूँगा।
हम्म।
तो लुगास वाली बात से एक बात और मुझे याद आई कि सिर्फ लुगास ही नहीं कहा गया, मसीह यीशु को पूरी बाइबल अगर आप पढ़ें तो 180 या एक सौ बयासी टाइटल्स हैं मसीह। उन तमाम टाइटल्स को अगर आप पढ़ें तो उनके साथ कोई ना कोई थियोलॉजी, कोई ना कोई मकसद। उन तमाम को जब आप पढ़ते हैं, समझते हैं, तो आप मसीह की शख्सियत को समझ सकते हैं। सिर्फ एक टाइटल को आप लें, उसका भी आप तर्जमा गलत कर लें तो आप मसीह की शख्सियत का अहाता नहीं कर सकते।
नहीं कर सकते बेशक। आगे वो कहते हैं अगर मुतकल्लिम तो मौजूद है लेकिन उसका जिक्र नहीं किया गया तो फिर कलमा अज़ली नहीं रहता, क्योंकि उसका वजूद तो इस वक्त से शुमार होगा जब मुतकल्लिम कलाम करेगा।
देखिए, अब पहली बात तो वो है कि जिस फैलसी में वो फंस गए हैं ना, उससे बाहर नहीं आ सकते।
हम्म।
तो ज़रूरत ये है कि उनको इस फैलसी से निकाला जाए, I hope के निकल जाएंगे, दुआ करनी चाहिए। तो वो मुतकल्लम वाली और कलमे वाली जब तक उससे नहीं निकलते उनको आ, इस बात की समझ नहीं आई। और दोबारा बता देता हूँ कि कलमा अज़ली है, आरखे की भी मैंने तशरीह कर दी है, तो ये फैलसी का शिकार है।
हम्म। सही।
जी।
आगे वो कहते हैं अगर ये तावील की जाए कि मौत जिस्म को आई कलमा को नहीं, तो फिर अलूहियत मसीह से जाती रही, क्योंकि मसीह तो रूह और जिस्म का इम्तजाज है।
पहली बात कि इम्तजाज का लफ्ज़ पूरी बाइबल में नहीं है, तो ये इन्होंने थियोलॉजी से निकाल दी, ये नहीं है।
हम्म।
मैं बेहतर तरीका बता देता हूँ। डॉक्टर एंड्रू वॉल्स ये इसको बयान करते हैं, वो कहते हैं divinity was translated into humanity.
हम्म।
बाद लोग सोचते हैं कि इंसान और डिविनिटी का इत्तेहाद हुआ था, ऐसा नहीं है।
हम्म।
वो ये divinity was translated into humanity. और फिर हम कहते हैं कि वो यक वक्त खुदा भी था और इंसान भी था। तो जो इम्तजाज वाली बात, उससे फिर गलत फहमी पैदा होती है, ये नहीं है। तो ये वाली बात कि मौत सिर्फ जिस्म को आई और कलमे को नहीं आई, यानी डिविनिटी को नहीं आई, तो ये अगेन आ, उनकी अपनी मिसअंडरस्टैंडिंग है।
हम्म। हम्म।
मैं आपको बताऊं, किसी हद तक तो ये दुरुस्त है कि जिस्म तो आनी भी, मौत तो आनी भी जिस्म को ही चाहिए थी, तजस्सुम का मतलब भी ये था क्योंकि कुर्बानी जिस्म ही की हो सकती है, खून और गोश्त की हो सकती है, रूह के तो ना गोश्त है ना हड्डी है, तो उसकी कुर्बानी कैसे।
हम्म। हड्डी। हम्म।
इसलिए कुर्बानी के लिए ही आ, ये ज़रूरी था कि वह जिस्म इख्तियार करे।
हम्म।
तो किसी हद तक ये बात दुरुस्त है कि डिविनिटी की मौत वाक़या नहीं, तो मौत तो वाकई जिस्म की हुई और डिविनिटी बरकरार रही। तो लेकिन उनकी बहरहाल गलतफहमी अभी भी अपनी जगह ही है कि ये तवील ये कर ले तो डिविनिटी तो ये तो वो हो गया। वो कुछ बातें ये मिक्स कर जाते हैं।
अच्छा, फिर वो पूछते हैं लाजिम है कि Kalma खुदा से अलग हस्ती या ज़ात हो, क्योंकि खुदा बाप अगर खुदा बेटे से अलग ना होगा तो फिर इसे अपना बेटा आप ही बनना पड़ेगा, जिसका कोई भी मसीही दोस्त कायल नहीं।
पहले तो मैं इनसे दरख्वास्त करूँगा कि ख़ुद फैलसी से बाहर है।
हम्म।
ये जो अलग हस्ती वाली बात है, हमारा तो अकीदा ये है कि थ्री डिस्टिंक्ट पर्सनैलिटीज़, हम तो इनको मिक्स करते नहीं हैं।
हम्म। हम्म।
पता नहीं आपके दिमाग में क्या आप मिक्स करते हैं। बाइबल तो बहुत क्लियर बताती है कि बाप बेटा रूहुल कुद्स थ्री डिस्टिंक्ट पर्सनैलिटीज़, और नज़रिया तसलीस भी यही। हम तो मानते हैं कि बेटे की अपनी पर्सनैलिटी है, बाप की अपनी पर्सनैलिटी है, होली स्पिरिट की अपनी पर्सनैलिटी।
हम्म।
हमारा तो मानना ही है।
सही। आगे वो कहते हैं इंजील यूहन्ना की मंजूम तमहीद मसला तसलीस की भी नफ़ी करती है, क्योंकि यहाँ अकनीम अकानीम सलासा नहीं बल्कि सनुयत का जिक्र है।
नहीं, इंजील यूहन्ना मसला तसलीस की नफ़ी नहीं करती, इनको पता नहीं है।
हाँ।
बाइबल पूरी अकानीम सलासा से भरी पड़ी है, चूँकि हम तसलीस पे बात नहीं कर रहे कि हम असल मौजू को छोड़ के तसलीस की तरफ निकल जाएं, लेकिन इस सवाल के जवाब के लिए जितना बताना ज़रूरी है वो मैं ज़रूर बताऊंगा।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये कह रहे हैं कि सनवियत का जिक्र है।
हम्म।
सनवियत का मतलब ये है कि बाप और बेटे की दो पर्सनैलिटीज़ का तो इंजील यूहन्ना जिक्र करती है, तीन का नहीं करती।
हम्म। हम्म। हम्म।
ये ये बात नहीं है। मैं बताऊंगा कि तीसरे का भी जिक्र इंजील यूहन्ना करती है। मसलन यूहन्ना की इंजील चौदहवें बाब की पच्चीस आयत में लिखा है कि मैं तुम्हारे लिए एक मददगार भेजूंगा, यानी रूहुल कुद्स।
हम्म।
होली स्पिरिट का जिक्र करती है इंजील यूहन्ना करती है। आप कैसे कहते हैं अगर नहीं करती? हाँ, चारों अंजीलों में एक बात कॉमन है कि मसीह यसू ज़्यादातर जो जिक्र करते हैं वो बाप का और अपना जिक्र करते हैं, बाद में जाके किया होली स्पिरिट का जिक्र, उसकी एक ख़ास वजह।
हम्म। हम्म।
आ, एक आयत मुझे याद आ गई, इंजील यूहन्ना सत्रहवें बाब में कि हमेशा की ज़िंदगी ये है कि वो तुझ खुदा वाहिद और बरहक को और जिसे तूने भेजा है यानी यसु मसीह को जाने।
हम्म।
तो दो शख्सियात का जिक्र है जो बात यह कर रहे।
हम्म। हम्म।
हुआ क्या है? बात यह है कि मसीह यसू ने आते ही अपने आप को खुदा साबित करने की कोशिश की, जिस पे यहूदी उसके ख़िलाफ़ हुए।
हम्म।
और मसीह की मिनिस्ट्री के अंदर, साढ़े तीन साल मिनिस्ट्री के अंदर शब रोज़ जो ज़्यादा बड़ा मसला था वो यही था कि मसीह जो क्लेम कर रहे थे वो यही कर रहे थे कि अपनी डिविनिटी का दावा कर रहे थे कि मैं खुदा हूँ, और यहूदी उसको मानने के लिए तैयार नहीं थी। वो उन्होंने हमेशा इस पर पत्थर उठाए, हमेशा कुफर का फतवा लगाया और यही उनका तनाज़ा चल रहा था। और मसीह यसू जानते थे कि जब मैं <clears throat> दो डिस्टिंक्ट पर्सनैलिटीज़ का तारुफ करवा रहा हूँ तो तनाज़ा खड़ा हो रहा है, और अगर कहीं मैंने जिक्र कर दिया कि एक तीसरी पर्सनैलिटी है होली स्पिरिट, तो यहाँ तो और बड़ा तनाज़ा खड़ा हो सकता है। इसलिए मसीह यसू ने कहा कि अभी मैं तुमसे वो बातें नहीं करता, बहुत सारी बातें मैं नहीं करता क्योंकि तुम उनकी बर्दाश्त नहीं कर सकते, लेकिन मैं जाऊंगा, एक तीसरी पर्सनैलिटी आएगी होली स्पिरिट।
हम्म।
तो उसकी भी एक एडवाइजेबिलिटी थी जिसकी वजह से मसीह जिक्र नहीं कर रहे थे या उस जिक्र को मुअख्खर कर रहे थे, मैं जैसा समझता हूँ। और वो इसीलिए कहा कि मैं जाऊंगा, बाप से दरख्वास्त करूंगा, वो होली स्पिरिट को भेजेगा। तो तीनों पर्सनैलिटीज़ का जिक्र है, कैसे आप कहते हैं कि नहीं है, लेकिन बसा औकात अगर सिर्फ दो पर्सनैलिटीज़ का जिक्र है तो उसकी भी एक एडवाइजेबिलिटी है। पतरस ने भी जब खुतबा दिया तो उसने कहा कि बाप को आप मान रहे हो, बेटे के नाम पे बपतिस्मा लो और तीसरी पर्सनैलिटी रूहुल कुद्स है, वो तुमको इनाम में मिल जाएगी। तो इन सारी चीज़ों में कोई ना कोई एडवाइजेबिलिटी थी, लेकिन ये कहना कि किसी को बाईपास कर रहे थे और सिर्फ दो शख्सियात का नज़रिया दे रहे थे और तसलीस की नफ़ी हो रही थी, ऐसा बिल्कुल।
हम्म। हम्म। हम्म ऐसा हरगिज़ नहीं है। <clears throat> बात सिर्फ समझने की है कि आप उसे समझते कैसे हैं। बहुत शुक्रिया प्रोफेसर जनाब शफ़ीक कमल साहब। आज हमने बड़े ही एक इम्पॉर्टेंट टॉपिक पर बात की, Kalma और tajassum। बड़े ही खूबसूरत तरीके से जनाब ज़फ़र इकबाल साहब की जो फैलेसी थी उसको एड्रेस किया जनाब प्रोफेसर शफ़ीक कमल साहब ने। जैसा कि आपने देखा होगा, बहुत से प्रोग्राम्स में सर इस बात को भी नोट डाउन करवाते हैं, इस बात को पॉइंट आउट करते हैं कि जब एक सवाल या एक फैलेसी पे ही बुनियाद रखी जाती है तो फिर बाकी चीज़ें भी ऑटोमेटिकली गलत होती चली जाती हैं। बिल्कुल इसी तरह से हमारे इलाके में पिछले दिनों एक बिल्डिंग को जो है वो तोड़ दिया गया। उसका मसला ये हुआ कि वो बिल्डिंग थोड़ी सी टेढ़ी हो गई।
पूछा गया जनाब कि ये क्यों इतनी बड़ी बिल्डिंग, चार पाँच मंजिला बिल्डिंग को आपने गिरा दिया? तो उन्होंने कहा कि जो बुनियाद थी वो ठीक नहीं रखी गई, जिसकी वजह से बिल्डिंग पूरी की पूरी टेढ़ी हो गई और हमें इसे तोड़ना पड़ा क्योंकि ये बड़ा ख़तरनाक साबित हो सकती है, जिसकी वजह से किसी की जान जा सकती है। अकायद के बारे में भी ऐसा ही है। अगर पहला अकीदा, बुनियादी अकीदा ही फैलेसी के ऊपर रखा जाए या उसमें ही क्लैरिटी नहीं होगी, उसी की बुनियाद गलत फहमी होगी, तो फिर बाकी के सवालात, बाकी के अकायद भी इसी तरह से होंगे। और फिर जिस तरह से बिल्डिंग जाने नुकसान कर सकती है, इसी तरह की फैलेसीज आपको रूहानी तौर पर बहुत ज़्यादा नुकसान पहुंचाती है। हमने आज के इस प्रोग्राम में बड़े ही मुफस्सल तरीके से बयान किया कि किस तरह से लोगोस कलमा एक ऐसा कलमा नहीं है कि जैसे मैं मारिया बात कर रही हूँ तो मेरी ज़ुबान से अता अता किया गया कलमा, जिस तरह के यूजुअली हम समझते थे, बल्कि ये लोगोस एक डिस्टिंक्ट शख्सियत है और इसे बड़े खूबसूरत तरीके से प्रोफेसर जनाब शफीक कमल साहब ने बयान किया है। उम्मीद है कि इस आ, के बाद हमारी ये जो कलमा के बारे में, लोगोस के बारे में गलत फहमी है, वो ज़रूर दूर हुई होगी। फिर भी अगर आपके कोई और सवालात हैं तो आप हमें लिख भेजिए अपने सवालात, अपने कमेंट्स। हमें आपके सवालात का, आपके कमेंट्स का इंतज़ार रहता है। उम्मीद करते हैं कि ट्रिनिटी के बारे में जितनी गलत फहमियाँ हैं वो ज़रूर दूर हुई होंगी। हम आइंदा भी ऐसे टॉपिक्स पर अपने प्रोग्राम में बात करते रहेंगे। आज के इस प्रोग्राम से मुझे और प्रोफेसर जनाब शफीक कमल साहब को दीजिए इजाज़त, इस एक उम्मीद, इस एक तमन्ना के साथ कि आप सच को जानेंगे, सच को खोजेंगे और जब सच मिल जाएगा तो उसे कबूल करने का हौसला और हिम्मत अपने अंदर रखेंगे। आज के इस प्रोग्राम से हमें दीजिए इजाज़त। मिलेंगे फिर किसी और प्रोग्राम में किसी हतमी सच्चाई की खोज में। खुदा हाफिज़।